मेरी recipe है भांग की चटनी, Hem Seed Chutney. सुनने में तो अजीब लग रहा होगा, परंतु इसमें नशा बिल्कुल नहीं है। आइए बनाएं। सबसे पहले हमने एक कटोरी भांग के बीज लिए और इसको ड्राई रोस्ट करेंगे। जब ये रोस्ट होने लगेंगे तो इनमें से चट-चट की आवाज़ आने लगेगी और ये पॉपकॉर्न की तरह खुल जाएंगे। अब ये रोस्टेड बीज जो हैं मैं एक ग्राइंडर में कर लेता हूँ। इसको ग्राइंडर में कर कर मैं इसमें अब मिलाऊंगा सबसे पहले ये चार पांच टुकड़े अदरक के, तीन चार चॉप किए हुए लहसुन के टुकड़े, आधा कप हरा धनिया, एक टीस्पून सूखा हुआ पुदीने का पत्ता और छः सात हरी मिर्च चॉप करी हुई, पौन चम्मच नमक, एक पूरा नींबू इसमें मैं निचोड़ूंगा। इस तरह से पूरा एक नींबू इसमें निचोड़ दिया। बहुत टेस्टी है। नाम तो लग रहा है भांग, पर ये सर्दियों के लिए बहुत सुंदर recipe है। अब मैं इसको ग्राइंड कर लेता हूँ। तीन स्टेप में ग्राइंड करना है। ये देखिए कितना बढ़िया पेस्ट बना है, स्मेल भी बहुत अच्छी आ रही है। आइए सर्व करने के लिए तैयार है।
ये भी विंटर डिलाइट है। भांग की चटनी सर्दियों में खाई जाती है। इसकी तासीर गर्म है। आप किसी भी सब्जी के साथ, रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत इजीली अवेलेबल होते हैं भांग के बीज। कोई भी पंसारी की दुकान से आपको मिल सकते हैं। कमेंट्स करिए, शेयर करिए, मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching. Thank you.